आखिर ये जो सर्वे है इसको लेकर के विवाद क्या है, जरा ये भी समझ लीजिए। क्या है विवाद, मंदिर या मस्जिद? कब से सर्वे चल रहा है? बाईस मार्च का समय दिया गया था, हालांकि कोर्ट की ओर से पूरा समय दिया गया था एस आई को कि वो सर्वे कर सके। सर्वे कब खत्म हुआ है? सर्वे खत्म हुआ अट्ठाईस जून को। कितने दिन का समय दिया गया था, कितने दिन चला था ये सर्वे? तो ये चला था अंठानवे दिनों तक। तो देखिए जरा सा कि बहुत लंबा वक्त दिया गया एस आई की टीम को, बाकी टीम्स को, कि वो जाकर के एक एक चीज का सर्वे कर सके। और अब एस आई की रिपोर्ट्स में उन चिन्हों का, उन चीजों का दावा किया जा रहा है। अब किसने किया सर्वे? एस आई ने किया सर्वे। आपने जानते भी होंगे कि जो सर्वे टीम है वो उसने जाके सर्वे किया है। एस आई की रिपोर्ट में क्या है? तो एस आई की रिपोर्ट में हिंदू पक्ष के दावे को मजबूत करते हुए सत्रह सौ सबूत हैं, जिसमें सिक्के हैं, जो देवी देवता की मूर्तियां हैं, जानवरों की जो प्रतिमाएं हैं, तमाम जो चीजें हैं वो हिंदू पक्ष के दावे को मजबूत करती हैं। कुल सत्रह सौ यहाँ पे सबूत हैं। Bhojshala मंदिर है या मस्जिद है, इसको लेकर के आज क्या होने वाला जरा ये भी समझ लीजिए। हाई कोर्ट में सर्वे रिपोर्ट सौंपी जानी है। हाई कोर्ट में कब सुनवाई होगी? तो हाई कोर्ट में इस पूरे मामले को लेकर के बाईस जुलाई को सुनवाई होनी है, यानी कि जो अगली डेट है बाईस जुलाई की, तब सुनवाई की जाएगी। अब सीधे रुख करते हैं अखिलेश का। और अखिलेश जी, अखिलेश के बाद के बाद पहले चलेंगे सत्यविजय के पास। सत्यविजय, आपने पूरे के पूरे आपके आप पूरे सर्वे के दौरान रहे भी हैं मौजूद, लेकिन इस बीच जरा देखिए कि किस तरीके से सर्वे किया गया। सर्वे के बाद जो सत्रह सौ सबूत है वो यहाँ पे कोर्ट में हिंदू पक्ष के दावे को मजबूत करते हैं और दरअसल ये बताते हैं कि जो दावा हिंदू पक्ष की ओर से किया गया था मंदिर को लेकर के, वो पर्याप्त है दावे को मजबूत करने के लिए।
जी हाँ बिल्कुल, देखिए जैसा कि ए एस आई की टीम ने सर्वे काफ़ी वैज्ञानिक तरीके से, साइंटिफिक तरीके से किया है। अंठानवे दिन, अट्ठानवे डेज ये पूरा सर्वे चला है ए एस आई का और इसके बाद दो जुलाई को सर्वे रिपोर्ट सौंपना थी, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन का काम नहीं हुआ था, जिसके बाद समय मांगा गया और आज पंद्रह जुलाई को ये रिपोर्ट कुछ देर बाद पेश की जाएगी। और चूंकि जो रिपोर्ट है, जो रिपोर्ट पेश की जानी है, उस पर हिंदू पक्ष के दावे मजबूत नजर आते हैं, क्योंकि जो इनपुट्स हैं उसके मुताबिक जिस तरह के स्तंभ जो वहाँ पर थे उनमें जिस तरह की कलाकृतियाँ हैं, जिस तरह के श्लोक उसमें लिखे हैं, चूंकि हिंदू पक्ष हमेशा से ये कहता रहा है कि जो Bhojshala है उसे चूंकि राजा भोज ने बनवाया था, ये हिंदू पक्ष का दावा है। और चूंकि राजा भोज जो हैं वो साहित्य और अध्ययन करवाने के लिए, बच्चों के लिए, पढ़ाई के लिए उन्होंने वहां पर इस इस Bhojshala का निर्माण कराया था। यहाँ पर माँ सरस्वती देवी की मूर्ति स्थापित की गई थी। हालांकि ये मूर्ति फिलहाल जो अस, असल मूर्ति है वो लंदन में है, लेकिन मूर्ति की भी स्थापना वहाँ की थी। और देखिए कई तरह के तथ्य हैं, ऐसा माना जाता है कि मस्जिदों में इस तरह की कलाकृतियां नहीं होती हैं और जो निर्माण अभी फिलहाल जो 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 सर्वे टीम ने पाया है उसमें कई ऐसी चीज भी पाई गई हैं भगवानों की मूर्तियों के अलावा कि कई जो पिलर हैं, जो स्तंभ हैं, उससे इस तरह की मूर्तियों को डिस्ट्रॉय किया गया, विकृत किया गया है, इस तरह के साक्ष्य भी मिले हैं। तो सर्वे रिपोर्ट आज पेश होगी, इसके बाद बाईस जुलाई से सुनवाई होना है। लेकिन हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष का जो विवाद चला रहा है लंबे समय से, उसमें ये माना जा सकता है कि अब कोर्ट ऐतिहासिक फैसला तो लेगा ही, लेकिन हिंदू पक्ष के तर्क ज़्यादा मजबूत नजर आते हैं, क्योंकि वहाँ के स्थानीय लोगों से भी हमने कई बार बात की। उन लोगों का जो स्थानीय लोगों का अगर मूड मैं आपको बताऊं, उनका कहना है कि जब वो वहाँ पर आरती करने जाते हैं, पूजन करने जाते हैं, तो उन्हें साफ महसूस होता है जो वहाँ पर।
जी हम्म बिल्कुल, यहाँ पर देखिए तमाम दावे सामने आ रहे हैं। अब जब रिपोर्ट पेश होगी तो आगे की जो कदम उठाने वाली है टीम वो भी सामने आ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, नजर बना रखिएगा। सत्य विजय और अखिलेश आप दोनों जानकारी दे रहे थे। बढ़ते आगे और बात उत्तर प्रदेश के अमेठी की कर लेते हैं, जहां मुहर्रम के दौरान नारेबाजी करने का मामला सामने आया। जब जुलूस निकल रहा था तो नारेबाजी की गई, आपत्तिजनक नारेबाजी की गई, जिसको लेकर विवाद खड़ा हुआ। क्या था पूरा मामला, देखिए एक मिनट की रिपोर्ट में।
उत्तर प्रदेश के अमेठी में मुस्लिम समुदाय के युवकों ने मुहर्रम के जुलूस के दौरान आपत्तिजनक नारेबाजी की। जुलूस के मुसाफिर खाना कोतवाली के सामने पहुंचने पर उसमें शामिल युवकों ने हिंदुस्तान में रहना है तो या हुसैन कहना है जैसे नारे लगाए, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। एस पी अनूप सिंह का कहना है कि कुछ लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है, वीडियो की भी जांच कराई जाएगी।
एक वीडियो सोशल मीडिया के माध्यम से संज्ञान में आया है। वीडियो में दिख रहे लोगों को हिरासत में लेकर उनसे पूछताछ की जा रही है। साथ ही उनके ऊपर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। वीडियो की भी जांच कराई जा रही है। जो भी आवश्यक वैधानिक कार्रवाई है वो की जाएगी।
हालांकि republic bharat इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता, लेकिन वहीं पुलिस ने मामले में केस दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। जुलूस में शामिल युवकों पर शिकंजा कसा जा रहा है। Bureau report, Republic Bharat.
और इस बीच अयोध्या में तीन सौ से ज्यादा जो अफसर थे उनको यहाँ पे सम्मानित किया गया। तमाम अफसरों ने जाकर रामलला के दरबार में दर्शन किए, पूजा पाठ किया, आशीर्वाद भी लिया। देखिए पूरी खबर।
पूरे देश से तीन सौ से ज्यादा चयनित आई ए एस और पी सी एस अफसर रामनगरी अयोध्या पहुंचे, जहां उनको सम्मानित किया गया। शिक्षा से जुड़ी हुई संस्था संकल्प के जरिए सम्मान समारोह आयोजित किया गया था, जिसमें सभी अफसर अपने परिवार के साथ शामिल हुए। इस दौरान राम मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय और उत्तर प्रदेश के पूर्व डेप्यूटी सी एम दिनेश शर्मा भी मौजूद रहे।
कैसा महसूस कर रहे हैं?
बहुत ही बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बहुत टाइम से मन था आने का, तो आज फाइनली दर्शन हो ही गए। सबसे पहले तो थैंकफुल थी, ग्रेटफुल थी कि फाइनली पेपर भी हो गया।
सम्मान समारोह में सभी अफसरों को रामलला के आशीर्वाद के साथ देश की सेवा के लिए प्रेरित किया गया और भगवान राम के आदर्शों को अपने जीवन में उतारने का संकल्प लिया। इतना ही नहीं, सभी अफसरों ने परिजनों के साथ रामलला के दर्शन किए और राम राज्य का संकल्प भी लिया। Bureau report, Republic Bharat.
और इधर लोकसभा चुनावों को लेकर जैसे ही चुनाव खत्म हुए, भले ही एक महीने बीत चुके हों, लेकिन उत्तर प्रदेश के सियासी पारा अभी भी बढ़ा हुआ है। धार्मिक तुष्टीकरण को लेकर भारतीय जनता पार्टी और एस पी में एक बार फिर से पलटवार शुरू हो गया है। देखिए।
पर्व और त्योहार मनाना है तो इन नियमों के अंतर्गत मनाओ और नहीं तो अपने घर में बैठ जाओ।
यू पी में रूल ऑफ लॉ तो खत्म हो गया ना।
आज मुहर्रम मनाई भी जाती है तो कहीं हंगामा नहीं होता।
सारे रिलीजियस जितनी भी प्रोफेशंस हैं वो मत करो, सारे रिलीजियस प्रोफेशंस खत्म कर दो।
मुख्यमंत्री जनता को गुमराह करने के लिए असत्य बयान देने का काम कर रहे हैं।
यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ ने एक बार फिर समाजवादी पार्टी पर मुस्लिम तुष्टिकरण का आरोप लगाया है। योगी ने आरोप लगाया कि पुरानी सरकारों में धर्म विशेष के जुलूसों के नाम पर जमकर मनमानी होती थी, लेकिन बी जे पी सरकार में सभी धर्मों को एक समान नजर से देखा जाता है। मौका था यू पी बी जे पी की कार्य समिति की बैठक का, जहां लोकसभा चुनाव परिणामों को लेकर चर्चा हो रही थी। इसी दौरान बी जे पी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए योगी ने कहा कि पिछली सरकारों में धर्म विशेष की तुष्टिकरण के लिए जमकर मनमानी होती थी, लेकिन सरकार बदलते ही ऐसे कामों पर रोक लगा दी गई। दरअसल योगी चुनावों में बी जे पी के प्रदर्शन को लेकर कार्यकर्ताओं में फैली निराशा को दूर करने की कोशिश कर रहे थे। योगी ने कहा कि नतीजों से कार्यकर्ताओं को बैकफुट पर आने की जरूरत नहीं है। कार्यकर्ताओं की मेहनत और सहयोग की वजह से यू पी को गुंडा मुक्त किया गया है। पहले ताजिया निकालने के नाम पर घर तोड़ दिए जाते थे, लेकिन अब जाति धर्म के नाम पर होने वाला भेदभाव बंद कर दिया गया है।
याद करिए, इसी मुहर्रम के समय में सड़कें खाली हो जाती थी, सूनी हो जाती थी। आज मुहर्रम आयोजित हो रहा है, इसका पता भी नहीं लग रहा।